जब आप एंटी इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन में थी तो क्या आप पर फ़लस्तीन का तसव्वुर मुसल्लत किया गया था?
मैं एक बार अपनी एक दोस्त के साथ बैठी थी, उसके वालिद हमारे आर्मी बेस पर जर्नलों में से एक थे। हम सादा सी हकीकत के बारे में बात कर रहे थे, हम बस उन्हें मुकम्मल तबाह क्यों नहीं कर देते, बस उनको मौत के घाट उतार दें। और उसका जवाब था,
क्या आपको लगता है कि इसराइल जीत जाएगा?
उन्होंने महसूस किया कि वो किसी ऐसी चीज़ के लिए लड़ रहे हैं जो सच नहीं है। अमरीकी फ़ौज और दुनिया भर की सबसे ज़्यादा फ़ौजों के साथ मसला ये है कि उनके पास कोई नफ्सियाती या रूहानी ताकत नहीं है। वो अगली नस्ल से खौफजदा हैं और आज की नस्ल की तरह कल को बड़ी होकर बदला लेने आएगी। एक आदमी अपने बच्चों को थैले में उठाए फिरता है, बैग में अपने बच्चों के टुकड़े। और इसका मतलब ये है कि आपको उन पर कोई नफ्सियाती ताकत नहीं है। यूनाइटेड स्टेट्स में क्या हो रहा है? टिकटॉक चलाएं और उन सब लोगों को, कुरान के हलकों में बैठे गैर मुस्लिमों को, इस्लाम कबूल करने वालों को देखें। ये अल्लाह की जीत है।
क्या अमरीकी फ़ौज वाकई ताकतवर है? अमरीकी फ़ौज इसराइल में क्यों लड़ रही है? अमरीकी फ़ौजियों से क्या वादा किया जाता है?
सच तो यही है कि उनके पास फौजी ताकत है, उनके पास हथियार हैं, उनके पास ट्रेनिंग और सलाहियतें हैं, तो इस लिहाज से वो ताकतवर हैं। मगर अमरीकी और दुनिया के ज़्यादातर फ़ौज के साथ मसला ये है कि उनके पास कोई नफ्सियाती या रूहानी ताकत नहीं है। उनके पास अपनी कोई बुनियाद नहीं है। कितने ही अमरीकी फ़ौजी वापस आते हैं और अपने अवार्ड्स, अपने मेडल्स वापस कर देते हैं, क्योंकि उन्हें एहसास होता है कि वो नाहक मकसद के लिए लड़ रहे हैं। उन्हें कुछ समझाया जाता है, उनमें वतन से मोहब्बत का जज्बा जगाया जाता है, मगर फिर उन्हें पता चलता है कि नहीं, हमारी लड़ाई आज़ादी के लिए नहीं है, हम जमहूरियत के लिए नहीं लड़ रहे, दर हकीकत हम सिर्फ ताकतवर की ताकत और दौलतमंद की दौलत में इजाफे के लिए लड़ रहे हैं, सिर्फ इसीलिए कि लालच से भरपूर और इक़्तिदार और इख्तियार के हामिल लोगों की दौलत, ताकत, स्टेटस सब बरकरार रहे। उनमें कोई कुव्वत नहीं, कोई अच्छाई, कोई इखलाकी बुनियाद नहीं है। फौजी के अंदर ऐसा कोई एहसास नहीं कि वो अपने अमल को सही करार दे सके। नतीजतन वो नफ्सियाती मसाइल के साथ वापस आते हैं और उनमें से बहुत से खुदकुशी कर लेते हैं, क्योंकि उनमें मासूम लोगों के कत्ल का एहसास होता है। लिहाजा ये ताकत सिर्फ अल्लाह पर ईमान रखने वालों के पास है, जिनका यकीन है कि वो ये सब अल्लाह के लिए कर रहे हैं।
क्या आप समझती हैं कि इसराइल जीत जाएगा?
अल्लाह हमें बता चुका है कि यहूदियों के साथ जंगें होंगी और उनमें से कुछ जंगों में हम फतह पाएंगे और कुछ में हम नाकाम होंगे। मुझे नहीं मालूम ये कौन सी जंग है, लिहाजा मैं इसका जवाब नहीं दे सकती। अमरीका में बहुत ज्यादा एहतजाज हो रहा है, बहुत से लोग फ़लस्तीन की हिमायत में हैं, लोग कुरान खोल रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं और इस्लाम सीख रहे हैं, और ये एक जीत है, ये अल्लाह की जीत है। मेरा पक्का ईमान है कि गजा के वो लोग जो मुसीबत ज़दा हैं, वो जो शहीद हो चुके हैं, अगर वो इस दुनिया में वापस आना चाहेंगे तो सिर्फ इसलिए कि अल्लाह के लिए दोबारा अपनी जान दे दें। वो जहाँ भी हैं खुश हैं, उन्होंने अपनी मंजिल पा ली है। फतह का सफर शुरू हो चुका है। अमरीका में क्या हो रहा है, यूरोप में क्या हो रहा है, दुनिया भर में क्या हो रहा है। टिकटॉक चलाएं और उन सब लोगों को, कुरान के हलकों में बैठे गैर मुस्लिमों को, इस्लाम कबूल करने वालों को देखें, दाएं बाएं हर तरफ। ये है जीत। ये वो जीत नहीं जिसे मैं और आप जीत समझते हैं, मगर ये जीत है। अल्लाह ही अपनी इबादत के लिए लोगों का सीना खोल रहा है और मेरे नज़दीक ये हमें मिलने वाली एक अजीम तरीन जीत है।
आप फ़लस्तीन में छोटे बच्चों पर भी फ़ौजियों के इतने ज़्यादा तशद्दुद पर कानूनी मुदाखलत ना होने को कैसे देखती हैं?
पूरा मगरिब बड़ी हद तक इस बात पर मुत्तफिक है, आगे बढ़ो, इनको ख़त्म कर दो, इन सब को ख़त्म कर दो, अपनी सिक्योरिटी के लिए जो चाहो कर गुजरो। अमरीकी ये यकीन रखते हैं कि Middle east में इसराइल का वजूद हमारी सिक्योरिटी है, यही मुसलमानों को लगाम डालकर रखता है। गोर्बाचेव ने एक बार कहा था, कौमें नहीं मरती, हो सकता है आप उन्हें ख़त्म करने की कोशिश करें उसने कहा था कौमें नहीं मरती, वो बाकी रहती हैं और याद रखी जाती हैं। तो फिर तुम बच्चों को क्यों कत्ल कर रहे हो? क्योंकि तुम ये यकीनी बनाना चाहते हो कि उन्हें बुला दिया जाए, उनसे बदला लेने वाला कोई ना रहे। मैंने तुम्हारे बाप को, तुम्हारी माँ को कत्ल किया, अब मैं तुम्हें भी मार दूंगा, क्योंकि एक दिन तुम बड़े होगे और फिर तुम पलट कर बदला लेने की कोशिश करोगे। तो वो इससे खौफजदा है, वो अगली नस्ल से खौफजदा है जो आज की नस्ल की तरह कल को बड़ी होकर बदला लेने आएगी। ये बाकी रहने वाले हैं, उन्हें बुलाया नहीं गया है और उन्हें आइंदा भी याद रखा जाएगा। ये हमेशा बाकी रहेंगे और अल्लाह की तरफ पलटने वाले लोग हमेशा रहेंगे और ये जज्बा वो कभी नहीं रोक पाएंगे, चाहे कितनी ही कोशिश कर लें।
अमरीकी इसराइली दोस्ती का असल चेहरा क्या है?
इसका एक पहलू मुकम्मल तौर पर मुआशी है। दूसरा सियासी पहलू ये है कि इसराइली सेहोनी लॉबी अमेरिका में बहुत मजबूत है। कोई भी सियासी शख्स सेहोनियत, इसराइल और यहूदियों के खिलाफ कुछ नहीं कह सकता। अगर आपने उनके खिलाफ कुछ कहा तो वो आपका सियासी करियर, आपका कारोबार सब तबाह कर देंगे। वो यकीनी बनाते हैं कि कोई उनके खिलाफ ना बोले। उनके पास दौलत है, उनके पास मीडिया कैंपेन है, उनके पास जरूरत की हर चीज है और ये सब बहुत तवील अरसे से हो रहा है। मैं कहूंगी कि सौ साल से भी पहले से वो इस पर काम कर रहे हैं और ये दूसरा लेवल है। तीसरा लेवल मजहबी ईसाइयों और मजहबी यहूदियों के लिए है, जो जाहिर है कि मसीह के दोबारा आमद का तसव्वुर है। मैं इसे ईसाइयों और यहूदियों के दरमियान दोस्ती नहीं बल्कि मतलबी दोस्ती समझती हूँ। यानी मेरे नजदीक दोनों ये समझते हैं कि वो दूसरे को इस्तेमाल कर रहे हैं। ईसाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी पर यकीन रखते हैं, जैसे मैंने कहा हैकल को दोबारा तामीर करना है और उनके अकीदे के मुताबिक ये हैकल कहाँ है? बिल्कुल उसी जगह जहाँ मस्जिद अक्सा है, यानी मुसलमान उनके रास्ते की रुकावट है। दूसरी चीज ये है कि यहूदियों के मुताबिक उनके मसीह की आमद के लिए, जो उनके ख्याल में उनका मसीह है, जबकि हमारे लिए ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, उन्हें हैकल दोबारा तामीर करना होगा। लिहाजा ईसाई सोचते हैं कि हम हैकल की दोबारा तामीर में उनकी मदद करेंगे, फिर हम उसे तबाह कर देंगे और फिर ईसा अलैहिस्सलाम आ जाएंगे। और ये हम बहुत मजहबी लोगों की बात कर रहे हैं। और यहूदी ये मानते हैं कि हैकल दोबारा तामीर होगा तो उनका मसीह आ जाएगा, जो कि ईसा अलैहिस्सलाम से पहले आएगा। लिहाजा इसके कई मुख्तलिफ लेवल्स हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो इसराइली और सिहोनी रियासत के कयाम में शामिल नहीं थे, जबकि उसे कायम करने वाले बहुत से लोग मजहबी यहूदी नहीं थे, वो एथीस्ट थे, सेक्युलर थे। वो मजहबी रियासत के कयाम पर यकीन नहीं रखते थे, बल्कि वो यहूदियों के लिए एक तहजीबी सरजमीन चाहते थे, जिसके लिए उन्होंने मजहब का सहारा लिया, उन्होंने मजहबी लोगों का सहारा लिया। वो समझते थे कि इस तरह वो अपने मसीह की आमद का रास्ता हमवार कर सकते हैं, कयामत का दिन करीब ला सकते हैं। और ये अकीदा मजहबी लोगों का है। मगर जो मजहबी नहीं है वो एक ऐसी रियासत कायम करना चाहते हैं जो उनकी असल मुकद्दस सरजमीन हो, और ये पहला मरहला है। फिर वो शाम, लिबनान, उर्दन और सऊदी अरब के इलाकों की तरफ बढ़ेंगे और उन्हें अपना हिस्सा बनाएंगे और कोई उन्हें रोकने वाला नहीं है, क्योंकि मुस्लिम उम्मत अंदर से कमजोर हो चुकी है। हमें दुनियावी जिंदगी से मोहब्बत है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पहले ही इस वक्त से आगाह कर दिया था जब हम पर यूं हमला किया जाएगा जैसे कोई दस्तरखान पर झपटता है।
मगरिब इस्लाम से खौफजदा क्यों है?
वो जानते हैं कि जब मुसलमान अल्लाह पर ईमान रखते हैं, जब मुसलमान अल्लाह पर भरोसा करते हैं, जब मुसलमान इस दुनिया के बजाय आखिरत की ज़िंदगी को अपने दिल में बसाते हैं, तो उन्हें शिकस्त देना मुमकिन नहीं होता। एक मरतबा मैं अपनी दोस्त के साथ बैठी थी, उसके वालिद हमारी फ़ौज के एक जनरल थे। मैं और वो एक क्लासरूम में बैठे थे और ये वो वक्त था जब ईरानियों ने ईरान में अमरीकी एम्बेसी पर कब्जा कर लिया था और हम इस सादा सी हकीकत पर बात कर रहे थे, आखिर हम उन पर बम फेंक कर उन्हें ख़त्म क्यों नहीं कर देते।
मैं उस वक्त मुसलमान नहीं थी, मुझे इस्लाम का इल्म नहीं था। और उसने कहा, मैंने पिछली रात अपने वालिद से इस पर बात की थी और उन्होंने जवाब दिया था कि जब अमेरिका और मगरिब लोगों को ख़त्म करना चाहते हैं तो वो उन्हें तबाही से डराते हैं, वो उन्हें मौत से डराते हैं। मगर मसला ये है कि जब मुसलमान अल्लाह का खौफ रखते हैं, जब वो आखिरत की ज़िंदगी पर ईमान रखते हैं और आखिरत में इस तरह जाना चाहते हैं कि अल्लाह उनसे खुश हो, तो वो अल्लाह के लिए जान देने पर तैयार होते हैं। और इसका मतलब ये है कि आपको उन पर कोई नफ्सियाती ताकत हासिल नहीं होती, उनमें कोई दहशत नहीं है, कोई खौफ नहीं होता, लिहाजा आप उन्हें कंट्रोल नहीं कर सकते। इसलिए आपके पास आखिरी हल उनका मुकम्मल खात्मा है, जिसके लिए उन्होंने मुख्तलिफ तरीके अपनाए हैं, जिनमें से एक तरीका लॉरेन बूथ के अल्फाज में हिरासती कैंप है, एक खुला हिरासती कैंप जिसे गजा के अंदर एक आज़ाद जेल समझा जाता है। वो हर मुमकिन कोशिश कर चुके हैं, लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं मिल रही और अब वो जान चुके हैं कि इसका वाहिद हल ज़मीन पर बसने वाले हर एक मुसलमान का खात्मा है, जिसका आगाज़ उन मुसलमानों से किया जा रहा है जो उनके मसीह की आमद में रुकावट हैं। शुरुआत गजा से, फ़लस्तीन से की गई है।
फ़लस्तीन में जुल्म सितम के बायस यूरोप में आजकल इस्लाम के साथ ताल्लुक़ में इजाफ़ा हुआ है। आप इस बारे में क्या समझती हैं?
यूरोप में इस्लाम के हवाले से दिलचस्पी बढ़ रही है और अमेरिका में, जनूबी अफ्रीका, नाइजीरिया में, जापान और सारी दुनिया में ये जानने की ख्वाहिश पैदा हो रही है कि आखिर ये मज़हब क्या है जो या अल्लाह या अल्लाह कहते एक शख्स को दुआ पर तो लगाता है, लेकिन क्यों अल्लाह क्यों अल्लाह कहकर शिकायत इसकी ज़बान पर नहीं लाता। आखिर ये कैसा मज़हब है कि एक शख्स अपने बच्चे को थैले में डालकर चल पड़ता है, थैले में अपने बच्चे के टुकड़े डालकर। आखिर ये कैसा मज़हब है जो इसके बावजूद उसे अल्लाह की इबादत और उसकी तारीफ करने से बाज नहीं रखता। लोगों में तजस्सुस है, लोग अपने सीनों को खोल रहे हैं, वो कुरान खोल रहे हैं, वो इस्लाम के बारे में लेक्चर सुन रहे हैं। सुभान अल्लाह, वो इस खूबसूरत दीन के बारे में सीख रहे हैं और इस सब के नतीजे में अल्लाह उन्हें हिदायत दे रहा है। फिर कहूंगी कि मेरे नज़दीक गजा के लोगों के साथ जो कुछ हो रहा है ये अजीम तरीन कामयाबियों में से एक है। ये लोगों को जुग दर जुग अपनी तरफ ला रहा है, ये लोगों को बता रहा है कि इस्लाम क्या है। वॉशिंगटन में होने वाला मार्च बेमिसाल है। एक कॉज के लिए कहीं भी इतने लोग आज तक इकट्ठे नहीं हुए। असल और हकीकी कामयाबी इस्लाम के लिए सीनों का खुलना और इस्लाम की तरक्की और लोगों में ये इल्म आना है कि इस्लाम सच्चा है और अल्लाह ही हकीकी वाहिद खुदा है, ला इलाहा इल्लल्लाह, यही असल फतह है, जैसा कि मैं पहले कह चुकी हूँ।
जब आप एंटी इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन में थी तो क्या आप पर फ़लस्तीन का तसव्वुर मुसल्लत किया गया था?
दरअसल मेरे इल्म के मुताबिक इस ग्रुप का फ़लस्तीन से कोई ताल्लुक नहीं था, इसका बिल्कुल अलग मामला था। अलबत्ता यूनिवर्सिटी में अपनी पढ़ाई के दौरान हमने इसराइली फ़लस्तीनी मसाइल पर बहुत से कोर्सेज किए थे, हमने तारीख वगैरह पढ़ी थी।
आपके ख्याल में अवाम में इस्लाम के मुतल्लिक कौन सी गलत फहमियाँ या बुरे तसव्वुरात हैं जिन्हें आप ख़त्म करना चाहेंगी?
अगर मुझे इस्लाम से मुतल्लिक गलत फहमियाँ ख़त्म करने का मौका मिले तो पहला काम जिसकी मैं कोशिश करूँगी वो लोगों को ये समझाना होगा कि इस्लाम कोई सख्त मज़हब नहीं है। इस्लाम ऐसा मज़हब नहीं जिसमें सब कुछ मना हो, ऐसा नहीं कि किसी भी चीज़ की इजाज़त नहीं है और आप एक ऐसे छोटे से पिंजरे में कैद हैं जहाँ कोई खुशी नहीं, कोई राहत नहीं, कोई मज़ा नहीं। ये सच नहीं है। मेरा एक कज़न मुसलमान हुआ और जब वो मुसलमान हुआ तो उसने कहा, मैंने ऐसा सुकून कभी महसूस नहीं किया जो पहली बार नमाज पढ़ने पर मुझे महसूस हुआ था। काश मुझे पहले इसके बारे में पता चल जाता। तो इस्लाम एक ऐसा मज़हब है। हाँ, कुछ चीज़ों की इसमें इजाज़त नहीं है, कुछ ऐसे काम हैं जो हम नहीं कर सकते, मगर वो वही काम है जो हमारी ज़िंदगी को तकलीफदा बनाते हैं। ये वही चीज़ें हैं जो मसाइल पैदा करती हैं। अगर आपके पास इंसानी जिस्म चलाने का हिदायतनामा हो, अगर मेरे पास ज़िंदगी गुजारने का हिदायतनामा हो जो मेरे ईमान के मुताबिक कुरान है, तो यही हिदायतनामा आपको बताएगा कि इंसानी जिस्म की ये मशीन इस्तेमाल करने का बेहतरीन तरीका क्या है ताकि आपको कम से कम मसाइल का सामना हो।
मैं उन्हें इस्लाम का ये पहलू, आपस में भाइयों और बहनों जैसी मोहब्बत, फैमिली लाइफ, इंसानों के दरमियान ताल्लुक और उन चीज़ों के बारे में समझाऊंगी जो हमें नुकसान पहुंचा सकती है और हमें उनसे बचना चाहिए। हमें उन चीज़ों से बचना चाहिए जो हमें नुकसान पहुंचाती हैं और कुरान एक हिदायत नामा है जो हमें उन चीज़ों से महफूज रखेगा, हमें खुश और अमन में रखेगा। मैं उन लोगों की गलत फहमी दूर करना चाहूँगी जो इस्लाम को नहीं समझते।
माजी में इस्लाम मुखालिफ कारकुन की हैसियत से आपके ख्याल में इस्लाम से मुतल्लिक कितनी मीडिया कवरेज गलत होती है?
मैं कहूँगी आज स्टैंडर्ड मीडिया में ये शरह नब्बे फ़ीसद है। एक खूबसूरत चीज़ जिस पर बहुत से लोग अपसेट भी होते हैं कि ओह सोशल मीडिया, इसका इस्तेमाल हर एक के लिए नुकसानदा है, वही अपना किरदार निभा रहा है। हमारे पास ये हथियार मौजूद है, हमारे पास फ़ोन है, हमारे पास कैमरे के हामिल टेलीफोन है, हमारे पास वीडियोज़ हैं, इंटरनेट है, हमारे पास दुनिया को सच दिखाने का हर ज़रिया मौजूद है। वो अब इसे छुपा नहीं सकते। इसीलिए सेहूनियत के खिलाफ इतना ज़्यादा प्रोपेगेंडा हो रहा है, इतने ज़्यादा सेहूनी मुखालिफ लोग खड़े होकर कह रहे हैं नहीं ये गलत है, क्योंकि मीडिया कुछ और कह रहा है और इंटरनेट हकीकत दिखा रहा है। अल्लाह ने दूसरा दरवाज़ा, दूसरा रास्ता खोल दिया है। तो मेरे ख्याल में आपका ज़्यादातर नॉर्मल मीडिया झूठ बोल रहा है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अब दूसरे ज़राए मौजूद हैं। सच को देखने की एक मुख्तलिफ सलाहियत मौजूद है। सच मौजूद है और उसे पाना आसान है और सच सुबहान अल्लाह वाज़ेह हो चुका है। लोग हकीकत को देख रहे हैं और मेरे ख्याल में ये भी एक वजह है कि आज हमें फ़लस्तीन के इतने ज़्यादा हिमायती दिखाई दे रहे हैं, इतने ज़्यादा लोग कुरान की तरफ आ रहे हैं, इतने ज़्यादा लोग अल्लाह, इस्लाम, सच्चाई और हकीकत के बारे में जान रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ये वो सच है जिसे वो रोक नहीं सकते, ये वो चीज़ है जिसे वो कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इंटरनेट खुद उन्होंने सबके लिए दस्तयाब बनाया था। लिहाजा मालूमात का फैलाव कोई नहीं रोक सकता, सच का तूफान कोई नहीं रोक सकता और सच वाज़ेह होकर सामने आ चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह वो वक्त आ गया है।